रोज़ का मैं सौ सौ किलोमीटर तो चलाता ही हूँ गाड़ी को, वो मेरे का काम में लगता है उतना। इशू नहीं है, सिर्फ मेरे को जो ये ऊपर वाला जो रेड बटन है उसका थोड़ा इशू आया था क्योंकि।
तो आप बुक कब किए थे एंड कितने दिनों के बाद आपको डिलीवरी मिला? हाँ तो सर इस गाड़ी में आपको FAME two subsidy and state subsidy दोनों मिला है क्या? तो hey everyone, welcome to our channel. आज मैं फिर से एक kratos R की रिव्यू करने वाला हूँ। प्रीवियस एक kratos R का रिव्यू किया था, वो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, आप इस वीडियो एंड होने के बाद देख सकते हैं। प्रीवियस वीडियो जो था वहाँ पे बहुत सारे लोगों की शिकायत था कि वो वीडियो जेन्युइन वीडियो नहीं है, मतलब जेन्युइन रिव्यू नहीं है, क्योंकि वहाँ का जो उस गाड़ी का जो ओनर है उन्होंने बहुत ज़्यादा प्रेस किया था अपनी गाड़ी का, तो मतलब kratos R का। तो अभी इस वीडियो में मैं इसलिए दूसरे एक ओनर्स की रिव्यू ले, लेने जा रहा हूँ। तो ये वीडियो बाकी वीडियोस के जैसा ही बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। तो चलिए इस वीडियो को करते हैं स्टार्ट। और उससे पहले आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए हमें सपोर्ट करने के लिए, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए ताकि दूसरे लोगों को भी हेल्प हो जाए। तो वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो मेरे साथ है तुकाराम जी, इस गाड़ी के ओनर। तो सर आपका प्रोफेशन क्या है?
सर मैं जोमेटो में डिलीवरी बॉय का काम करता हूँ, पिछले दो तीन साल हो गए।
दो तीन साल हो गए। तो अभी मेरा ये क्वेश्चन है कि मार्केट में तो बहुत सारा इलेक्ट्रिक व्हीकल्स भी है और पेट्रोल व्हीकल्स भी है, तो आप kratos R ही क्यों लिया?
क्योंकि मुझे स्कूटी वो पसंद नहीं है चलाने को, क्योंकि मैं पहले भी स्पोर्ट बाइक ही यूज़ करता था। इसके वजह से मैंने ये गाड़ी देखा था जब इसका लॉन्च हुआ था, तो मुझे पसंद आई थी वो गाड़ी, इसकी वजह से यही चूज़ किया मैंने।
अच्छा, लेकिन रिवोल्ट भी है राइट? वो भी बहुत दिनों से है।
हाँ, लेकिन वो रिवोल्ट का लुक मुझे ज़्यादा पसंद नहीं आया, और लुक थोड़ा अलग ही दिखता है। ये थोड़ा कैसा है, ये ज़रा स्पोर्ट बाइक में दिखता है यार, सब कुछ है इसमें जो मुझे चाहिए था वो सब है, इसी की वजह से मैंने ये चूज़ किया है।
ओके, तो अभी मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि इसका प्राइस कितना पड़ा आपको?
इसका प्राइस मुझे कंपनी ने एक लाख बावन हज़ार बताया था और उतना ही उसका प्राइस है, और इंश्योरेंस वो आप, आपको अलग लेना पड़ता है इसका।
टोटल आपने कितना दिया है कंपनी को, मतलब इंक्लूडिंग इंश्योरेंस?
इंश्योरेंस का दस हज़ार सात सौ के ऊपर है, पचास या कुछ है उतना है, और गाड़ी का कीमत एक लाख बावन हज़ार, टोटल मिला के एक लाख बासठ हज़ार तक जाता है गाड़ी।
ओके, तो आपको क्या लगता है, मतलब ये गाड़ी एक लाख बासठ हज़ार में या फिर बावन हज़ार कुछ भी बोलिए, तो इस पे वर्थ it है?
हाँ, वो अच्छा है, वो कीमत भी सही है, ज़्यादा साठ हज़ार सत्तर हज़ार इसका Subsidy मिलता है, लेकिन वो छोड़ के एक लाख बावन हज़ार गाड़ी का प्राइस है।
ठीक है, तो मतलब कि आप सेटिस्फाइड इस गाड़ी को लेके?
हाँ, मैं पूरा सेटिस्फाइड हूँ, मुझे पसंद आया गाड़ी, चलाया भाई, बहुत अच्छा लग रहा है चलाने में, सही है।
अच्छा, तो ये गाड़ी आप आ, कब खरीदे हैं एंड अभी तक कितना किलोमीटर चलाए हैं?
अभी गाड़ी मैंने तीस सितंबर को ख़रीदा था, अभी एक महीना हो गया है गाड़ी को ख़रीद के, और दो हज़ार के ऊपर हो गया है।
एंड कितना किलोमीटर?
अभी स्क्रीन में दिखा रहा है उतना दो हज़ार एक सौ छप्पन हुआ है अभी तक। रोज़ का मैं सौ सौ किलोमीटर तो चलाता ही हूँ गाड़ी को, वो मेरे का काम में लगता है उतना, सौ एक सौ दस किलोमीटर रोज़ का डेली हो जाता है।
हाँ तो सर इस गाड़ी में आपको FAME two subsidy and state subsidy दोनों मिला है क्या?
हाँ, दोनों मिला है मुझे। स्टेट Subsidy कुछ दस हज़ार है और जो फेम टू Subsidy साठ हज़ार है और दूसरा स्टेट है वो दस हज़ार रुपये।
हाँ।
ये टोटल सत्तर हज़ार का Subsidy मिलता है गाड़ी पे।
हाँ तो आप बुक कब किए थे एंड कितने दिनों के बाद आपको डिलीवरी मिला?
वो बुक मैंने किया था फरवरी में बुक किया था गाड़ी को, लेकिन वो गाड़ी मुझे जल्दी मिल जाती, लेकिन मेरा फाइनेंस का इशू होने के कारण वो लोन रिजेक्ट हो रहा था मेरा बार बार, इसकी वजह से मैंने गाड़ी कैश लिया है।
ओ
कैश जल्दी मिल जाता है, लोन पे भी मिल जाता है, लेकिन आपका लोन क्लियर होना चाहिए।
अच्छा
मतलब जल्दी अगर आपका लोन पास हो जाएगा तो गाड़ी जल्दी मिल जाएगा। मेरा लोन का इशू हो गया, तीन चार महीना इसमें ही गया कि लोन नहीं रिजेक्ट हो रहा था मेरा हर बार। इसकी वजह से मैंने लास्ट में ये सोचा कि चलो कैश ही ले लेते, क्योंकि मुझे गाड़ी लेनी थी, लेनी तो थी, मुझे ज़रूरत थी गाड़ी की और मेरे मुझे अच्छी लगी थी, इसलिए मैंने पूरा अरेंजमेंट करके गाड़ी कैश ही डाउन पेमेंट कर दिया, कैश ही पेमेंट कर दिया पूरा।
अच्छा अच्छा सही है। तो अभी सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन कि गाड़ी का कोई प्रॉब्लम आया क्या? मतलब एक महीने में गाड़ी का मतलब बंद पड़ना या फिर कोई भी प्रॉब्लम आया क्या?
नहीं, गाड़ी तो कभी बंद नहीं गिरी अभी तक। इतना बारिश है, बारिश में भी चला है, कुछ प्रॉब्लम नहीं आया गाड़ी का। और थोड़ा वो इंडिकेटर टूट गया था, वो मेरे मेरे हाथ से टूट गया था, बस इतना ही हो गया था।
तो इंडिकेटर टूट गया था तो फिर वो रिपेयर करके दिया क्या कंपनी से?
हाँ, वो एक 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 Servicing हो गया इसका, एक हज़ार किलोमीटर पे Servicing को आने के लिए बोला था उन लोगों ने, तो मैं गया था, तो तब वहाँ से वो कर लिया मैंने इंडिकेटर का, और उसका साढ़े छः सौ रुपये पे भी कर दिया अलग से इंडिकेटर का।
अच्छा।
हाँ
तो इस गाड़ी का कोई वारंटी है क्या?
हाँ, कंपनी ने तीन साल का वारंटी दिया है बैटरी का और मोटर का, तीन साल और चालीस हज़ार किलोमीटर तक। जब गाड़ी का पूरा रनिंग चालीस हज़ार किलोमीटर तक हो जाएगा तो उसके अंदर ही वारंटी का काम हो सकता है। एक तो चालीस हज़ार किलोमीटर होना चाहिए, अगर चालीस हज़ार किलोमीटर नहीं होता है तो तीन साल तक, ऐसा पता है कंपनी ने।
अच्छा तो वारंटी में क्या क्या आता है?
वारंटी में अभी वो तो नहीं मालूम मुझे, लेकिन बैटरी और मोटर का दिया है वारंटी। अगर बैटरी का कुछ प्रॉब्लम होता है या मोटर का कुछ प्रॉब्लम होता है तो वो नया डाल के देंगे या फिर रिपेयर करके फ्री में दे दे देंगे, ऐसा कुछ।
तो सर इसका Servicing का क्या सीन है?
Servicing, पहले Servicing हज़ार किलोमीटर पे था, वो तो फ्री ऑफ कॉस्ट था। अभी जो दूसरा है वो पाँच हज़ार किलोमीटर को बोला है उन्होंने आने के लिए, उसका चार्ज लगेगा लेकिन, और उन्होंने मुझे बोला है सत्रह सौ या कुछ रुपए चार्ज लगेगा इसका Servicing करने का। अभी Servicing में वो लोग क्या करेंगे मुझे भी नहीं मालूम, लेकिन बोला तो है Servicing को आने के लिए पाँच हज़ार किलोमीटर होने तक।
अच्छा तो Servicing कैसे करते हैं? मतलब आपके घर पे आके करते हैं या फिर आपको लेके जाना पड़ेगा?
नहीं, वो ऑप्शन है हमारे पास कि हम घर पे आके भी कर सकते हैं, लेकिन उसका चार्ज लगता है शायद, ऐसा लग रहा है मुझे। क्योंकि जब मैं बाइक डिलीवरी के लिए उन्होंने बोला था तो उनका गाड़ी आता है डिलीवर करने घर पे, तो उसका चार्ज अलग है, दो हज़ार रुपये वो चार्ज लेते हैं, घर पे आकर डिलीवर कर देते। तो मैंने बोला, मैंने सोचा कि दो हज़ार रुपये जाने से अच्छा है हम खुद ले जाके कलेक्ट कर ले, तो मैंने खुद जाके कलेक्ट किया था, इसलिए मुझे पैसा नहीं लगा था।
लेकिन चार्ज लगने लगेगा शायद, ऐसा लग रहा है मुझे घर पे आने के बाद।
तो ये गाड़ी अगर कभी बंद पड़ जाए, हाँ खुदा ना खास्ता, तो आ, क्या होगा? मतलब उस टाइम में कुछ सॉल्यूशन है क्या?
हाँ, हमारे मोबाइल में एक ऐप दिया है कंपनी ने, टॉर्क नाम है उसका। वो टॉर्क जो है ये बा, बाइक का किलोमीटर कितना जाएगा, बैटरी परसेंट कितना है और गाड़ी कहाँ कहाँ पे है, लोकेशन जीपीएस सिस्टम है, वो सब हमारे मोबाइल पे दिख जाता है। और अगर कुछ प्रॉब्लम हो जाता है, गाड़ी बंद हो, अगर चलने के स्थिति में नहीं रहती है, तो ऑनलाइन वो एक कॉल कॉल सेंटर है उनका मोबाइल के ऐप में, वहाँ से हम कॉल कर सकते हैं और वो गाड़ी लेकर जाएंगे। अगर वही ठीक होती है तो वही ठीक कर देंगे। उनकी बड़ी गाड़ी है, टॉर्क नाम करके बड़ा सा गाड़ी है, वो गाड़ी लेके आते हैं वैन, उसमें डालते हैं, जैसे हार्ली डेविडसन का होता है ना गाड़ी का, ठीक उसी तरह है उनका भी।
हम्म।
अगर कुछ प्रॉब्लम होता है तो अगर वही ठीक होता है तो वही करके देंगे वो, और नहीं होता है वही पे तो गाड़ी लेके वो गाड़ी में डाल के लेके जाते हैं शोरूम पे, ऐसा है।
तो इस गाड़ी में आपको Range कितना मिलता है, मतलब एक सिंगल चार्ज में?
एक सिंगल चार्ज में 125 किलोमीटर का Range मिल जाता है गाड़ी का। वो वहाँ पे हमारे स्क्रीन पे शो करता है कि अभी कितना गाड़ी जाने वाला है और बैटरी कितना परसेंट है, तो इस हिसाब से हम मैनेज कर लेते हैं। और अगर हम इसमें चार मोड दिए हैं, एक इको है, सिटी है और स्पोर्ट मोड है। इको में डालेंगे आप और फुल चार्ज रहेगा बैटरी तो आपको 125 किलोमीटर तक Range मिल जाता है। और सिटी में डालोगे तो सिटी में नब्बे सौ किलोमीटर का Range है, सौ किलोमीटर सिटी। और स्पोर्ट मोड है उसमें नब्बे किलोमीटर स्पीड, नब्बे नब्बे किलोमीटर का Range मिल जाता है और टॉप स्पीड है 105 किलोमीटर का।
हम्म।
स्पोर्ट में मैंने चलाया है गाड़ी को, 105 100 किलोमीटर स्पीड से चलती है गाड़ी और 90 किलोमीटर तक चल जाती है आराम से, कोई इशू नहीं है।
अच्छा, मतलब कंपनी जो क्लेम करता है वो ऑलमोस्ट देता है, राइट?
हाँ हाँ, कंपनी जो क्लेम करता है वो ऑलमोस्ट दे ही देता है, लेकिन कंपनी ने ये नहीं बताया था कि वो स्पोर्ट में अलग देगा, इको में अलग देगा, ऐसा जब हाँ बताया नहीं था।
अच्छा, तो कंपनी ने मतलब हाईएस्ट जो Range है वही बताया।
हाँ, 125 ही बताया था कंपनी ने। इको में और चलाना पड़ता है उसकी वजह से, और इको में हम पचास पचास के आगे नहीं जा सकते, पचास नहीं क्या किलोमीटर पर हावर इको में।
हम्म।
उसमें चलाओगे आप कंटिन्यू तो 125 देगी। अगर आपको फास्ट चलाना है, तेज़ चलाना है, स्पोर्ट में चलाना है तो 100 किलोमीटर तक चल जाती है गाड़ी, कोई इशू नहीं होता।
ओके। तो हमने जो प्रीवियस वीडियो किए थे वहाँ पे बहुत सारे लोगों की ये कंसर्न था कि इसका जो स्विचेस है ये इतना अच्छा नहीं है, मतलब थोड़ा सा सब स्टैंडर्ड है, ऐसा बोला गया था। तो मैं अभी तुकाराम जी से पूछता हूँ कि स्विचेस को लेकर कोई प्रॉब्लम आया है कि नहीं अभी तक। तो सर आपने तो बहुत ही एक्सटेंसिवली इसको यूज़ किया है तो जोमेटो के काम में, तो अभी एक महीने में आप 2000 से भी ज़्यादा चला लिया है, तो इसका जो स्विच है तो ये इसका कोई प्रॉब्लम आया क्या अभी तक?
हाँ, स्विच का प्रॉब्लम तो नहीं आया था मुझे, लेकिन वो बारिश में एक बार क्या हुआ था, वो गाड़ी का जो रेड बटन है वो थोड़ा है ना ऑन नहीं हो रहा था, ऑन हो रहा था लेकिन ऑफ हो, हो जा रहा था वो। वो थोड़ा प्रॉब्लम आया था मेरे को, कंपनी को बताया था मैंने, तो उन्होंने वो स्विच चेंज कर दिया है अभी। हाँ हाँ, फ्री ऑफ कॉस्ट।
फ्री ऑफ कॉस्ट? बाद में म- मतलब थोड़ी कुछ साल चलाने के बाद मतलब कुछ महीने चलाने के बाद, अभी तो बारिश का मौसम तो गया नहीं, तो फिर से आ सकता है ये प्रॉब्लम, राइट?
हाँ, आ सकता है या नहीं भी आ सकता। अभी वो क्या है, अभी चेंज तो कर दिया है उन्होंने, अभी देखते हैं क्या होता है।
अच्छा ठीक है, मतलब नेक्स्ट टाइम भी शायद अगर आता है तो फ्री ऑफ कॉस्ट चेंज कर देंगे।
हाँ, कर देंगे शायद, अभी उसका तो नहीं नहीं मालूम। अभी अगर चार्जेबल है तो चार्ज करना पड़ेगा, उनको देना पड़ेगा पैसा ऐसा।
और बाकी जो मोड्स का जो बटन्स दिख रहे हैं हमें, तो
हाँ, इसका कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसका कोई इशू नहीं है। सिर्फ मेरे को जो ये ऊपर वाला जो रेड बटन है उसका थोड़ा इशू आया था, क्योंकि ज़्यादा बारिश में गाड़ी चला था मैंने, और हमारे इधर एक बार बारिश हो जाता है तो पूरा रोड ब्लॉक हो जाते हैं, उसमें मैंने गाड़ी चलाया था।
हम्म, हम्म,
बाकियों की गाड़ी बंद पड़ रही थी लेकिन ये गाड़ी बंद नहीं पड़ी थी। ये मुझे इसका अच्छा लगा, कितना भी बारिश रहने दो, पूरा हाफ गाड़ी वो भीग गया था पानी में, फिर भी गाड़ी बंद नहीं गिरी थी।
अच्छा अच्छा, बहुत सही चीज़ है।
हाँ
तो आपने कभी पहाड़ में चलाया क्या ये गाड़ी?
हाँ, मैंने घाट के ऊपर चलाया, हमारे इधर घाट है, सिंदवने का घाट है, वहाँ पे चलाया था, डबल सीट चलाया था, कोई इशू नहीं आया।
हम्म, हम्म, हम्म।
गाड़ी एकदम स्मूथली चलती है, कितना भी स्पीड तो सही है उसका, पकड़ता है, कोई लोड नहीं लेता, कोई वाइब्रेशन नहीं, कोई नहीं, कुछ नहीं।
तो अभी आपको डर नहीं लगता कि बहुत सारा जो बैटरीज है वो ब्लास्ट कर रहा है, आग लग रहा है, तो ऐसा कोई प्रॉब्लम, मतलब प्रॉब्लम तो आपने तो फेस नहीं किया है, मतलब कोई डर नहीं लगता कि ऐसा हो सकता है कि इलेक्ट्रिक व्हीकल आप हैंडल कर रहे हैं?
हाँ, इसीलिए तो मैंने स्कूटी चूज़ नहीं किया, क्योंकि मैंने सुनने में आया था कि स्कूटी में ब्लास्ट हो ही जा रहे हैं, और स्कूटी इसलिए मैंने स्कूटी का नहीं सोचा, और स्कूटी मुझे पसंद भी नहीं है पहले से, इसलिए मैंने वो ये गाड़ी चूज़ किया है।
हम्म,
और इसके बैटरी को जो है ऊपर कवर दिया है एल्यूमिनियम का, आप देख सकते हैं नीचे, उसके अंदर पूरा बैटरी सेटअप है।
हम्म, हम्म।
कोई अगर कुछ अगर आके गाड़ी को कुछ नहीं क्या नॉर्मली एक्सीडेंट हो जाता है तो भी गाड़ी को कुछ नहीं होगा, ऐसा कंपनी ने बोला है कि, कि उसके ऊपर एल्यूमिनियम का कवर दिया है और बैटरी उसके अंदर सेफ है।
अच्छा, तो बैटरी को मतलब ज़ीरो से हंड्रेड में चार्ज करने के लिए आ, कितना टाइम लगता है टोटल?
ज़ीरो से हंड्रेड चार्ज होने में मेरे घर पे मुझे तो साढ़े पाँच घंटा लग जाता है। कंपनी ने बोला है साढ़े चार घंटा, लेकिन मुझे एक तास एक्स्ट्रा लगता है, क्योंकि हमारे इधर थोड़ा वो जो इलेक्ट्रिसिटी है वो फेज़ का प्रॉब्लम है, थ्री फेज़ कनेक्शन नहीं है, इसकी वजह से शायद हो रहा है, ऐसा लग रहा है मुझे। साढ़े पाँच घंटा तो लग ही जाता है मुझे। और मैं सीधा रात को लगा देता हूँ बारह बजे चार्ज, फिर सुबह पाँच छः बजे ये बंद कर देता हूँ, और घर पे ही चार्ज करता हूँ मैं, अदर कहीं पे नहीं कर करता। और इसका ये इशू भी है कि बाहर चार्ज करने के लिए उसका वो बक्सा है चार्जिंग का, वो लेके जाना पड़ता है। इसमें वो इतनी जगह नहीं है कि हम वो लेके कैरी कर सके, इसीलिए मैं घर पे ही चार्ज करता हूँ सीधा। मुझे जितना Range लगता है 125 का मुझे कंपनी ने दिया है और मुझे 110 का लगता है रोज़ डेली काम पे। मेरे काम पे उतना Range हो जाता है 110 किलोमीटर, इसलिए मुझे इधर उधर चार्ज करने की ज़रूरत नहीं पड़ती।
हाँ, और चार्जर में ऑटो कट ऑफ है क्या?
हाँ, मतलब अगर चार्ज फुल हो जाता है तो ऑटोमेटिक सप्लाई बंद हो जाता है और उधर हमें स्क्रीन पे दिखाता है कि चार्ज इज़ फुल, और हमारे मोबाइल पे भी दिखता है कि आपकी गाड़ी का चार्जिंग भर चुका है। कोई ये, ये नहीं होता कि आपको नहीं क्या, आपको देखना पड़ता है मोबाइल में जाके खोल के ऐप कि चार्जिंग फुल भरा है कि नहीं, और स्क्रीन पे भी ऐसे कोई नहीं क्या रिंग नहीं होता कि आपका मोबाइल अपना गाड़ी चार्ज फुल हो गया है, ऐसा कोई रिंग तो नहीं होता। हाँ, नोटिफिकेशन नहीं आता, आपको चेक करना पड़ता है कि मोबाइल में देख सकते हैं या फिर गाड़ी की स्क्रीन पे देख सकते हैं।
नोटिफिकेशन नहीं आता। लास्ट टॉर्क का जो वीडियो था वहाँ पे बहुत सारे व्यूअर्स ने कमेंट्स किए थे कि ये जो डिस्प्ले है ये इतना इम्प्रेसिव नहीं है। तो हम अभी तुकाराम जी से बात करेंगे कि इस डिस्प्ले के बारे में। तो सर ये जो डिस्प्ले है यहाँ पे हमें बैटरी परसेंटेज तो नहीं दिखता, राइट?
हाँ, बैटरी परसेंटेज इधर इस साइड में है।
हाँ, तो वो बार्स में दिखता है, मतलब कितना परसेंटेज है,
हाँ हाँ, बाहर से दिखता है। हाँ, और मोबाइल में जो ऐप है टॉर्क करके, उसमें दिख जाता है परसेंटेज कितना है, बाहर में नहीं दिखा था उसमें।
मतलब ये तो एक प्रॉब्लम ही है ना, राइट? मतलब कि आप चला रहे हैं तब तो मोबाइल निकल के देखना मुश्किल है, राइट? तो चलते चलते
नहीं, इसमें दिखाई दे रहा है ना, उसमें हमें समझ में आता है। और अगर आपने को देखना ही है कितना परसेंटेज बैटरी है तो हम मोबाइल में देख सकते हैं, और मोबाइल तो हम ऐसे ही यूज़ करते ही है यूजुअली, तो दिख जाता है।
अच्छा, हम्म,
और वो इसका जो स्क्रीन है मुझे अच्छा लगा है, इतना बड़ा भी नहीं है, इतना छोटा भी नहीं, गाड़ी के हिसाब से सही है। जो गाड़ी, हाँ, जो गाड़ी के लुक के हिसाब से वो सही है, इतना ही इसका लुक जो है उसके हिसाब से सही लग रहा है मुझे।
मतलब आपको जो जो चाहिए ऑलमोस्ट सभी है यहाँ।
और मुझे थोड़ा जो इसका जो मड गार्ड्स है ना वो थोड़ा छोटा लग रहा है, बस कंपनी को उस, उसके ऊपर काम करना चाहिए ऐसा लग रहा है, क्योंकि उसका जो मड गार्ड है वो बहुत छोटा है बाकी गाड़ियों के मुकाबले, क्योंकि उसका वो तो जो कीचड़ है वो थोड़ा बैटरी के एल्यूमिनियम के ऊपर गिर जाता है, बस उतना ही, और कुछ नहीं है।
हम्म हम्म तो अभी मेरा ये क्वेश्चन है कि इस गाड़ी का तो चार्जिंग नेटवर्क कुछ बनाया क्या टॉर्क वालों ने?
अभी तक तो नहीं बनाया है, कंपनी ने क्लेम किया था कि ये तीन महीने तक हो जाएगा, पूरा सिटी में लगाने वाले हो हर दस किलोमीटर के अंदर, और उसका फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन लगाने वाले हो। इस गाड़ी को जो है kratos R है ये, और इसमें फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन आ जाता है, उसमें वन आवर में zero to eighty percent charge full हो जाता है गाड़ी, ऐसा कंपनी ने क्लेम किया है।
हम्म
तो उस चार्जर लगाने वाले हैं, अभी वो लगाने के बाद ही समझ में आएगा अपने को।
तो मुझे जितना पता है कि यहाँ पे वो चार्जर लगने वाला है।
ये जो यहाँ पे जगह दी है इन लोगों ने, कंपनी वालों ने, यहाँ पे वो फिट करने वाले हैं, ऐसा हमें बोला गया है।
हम्म
यहाँ पे वो जो फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन है वो वहाँ पे फिट कर देंगे और हम वहाँ पे चार्ज लगा सकते हैं। वो नॉर्मल चार्जर नहीं रहेगा, वो फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन है ना, इसकी वजह से वो फास्ट चार्जर जो है वो अलग रहेगा, उसमें ज़्यादा चार्जिंग जल्दी भरेगी, उसमें हाई वोल्टेज चार्ज रहेगा, इसकी वजह से।
अच्छा। हम्म। हम्म। ओके तो आ, मुझे ये भी सुनने को मिला है कि ये अगर जब इंस्टॉल करेंगे कंपनी तो इसके लिए भी ये भी चार्जेबल होगा।
वो तीन से चार हज़ार तक उसका चार्ज है।
हम्म। तो आप लगवाएंगे लगवाएंगे क्या?
वो चार्जर हाँ लगवाऊंगा, <laughs> लगेगा तो लग, अगर जब वो लॉन्च करेंगे वो चार्जर तो मैं तो लगा ले लगा के लूँगा।
हाँ तो मेरा लास्ट क्वेश्चन ये है कि ये गाड़ी को आप रिकमेंड करेंगे क्या दूसरे लोगों को?
हाँ रिकमेंड करूँगा, क्योंकि ये बाइक मुझे तो अच्छी लगी। बाइक जो बाकी की स्कूटी है जितनी भी या फिर इलेक्ट्रिक बाइक है, उन सब गाड़ियों में कंपनी ने बेल्ट दिया है, लेकिन इस गाड़ी में चेन है, इसकी वजह से कोई टूटने का वगैरह कोई इशू तो होगा नहीं।
हम्म।
और दिखने में लुक तो अच्छा ही है गाड़ी का, और बाकी सब जो फंक्शन है सब वर्किंग है, कोई इशू नहीं होता है, कोई प्रॉब्लम नहीं आता।
और Pune का ही गाड़ी है ये।
और गाड़ी मेड इन Pune है।
हम्म।
अगर बाकी गाड़ियों का देखें तो मुझे नहीं मालूम, लेकिन इसका अगर कोई ख़राबी हो जाएगी, कोई होगा तो हमें इधर ही ठीक करके मिल सकता है, नहीं तो शोरूम में जाके मिल जाएगा। कोई भी पार्ट हो, कितना भी जीनियन हो या फिर रेयर पार्ट हो, वो मिल जाएगा, क्योंकि गाड़ी यहीं पे बनती है। इसलिए मुझे बिंदास गाड़ी चलाता हूँ मैं, मुझे कोई इशू नहीं होता इसका, और मैं टेंशन भी नहीं लेता, क्योंकि कुछ भी होने दो, गाड़ी तो अपने को मिल जाएगी ठीक सही।
अच्छा।
और इंश्योरेंस है इसका पूरा तीन साल तक पूरा, कुछ भी हो जाने दो, गाड़ी पूरा अगर डैमेज हो जाता है तो भी मिल जाएगा गाड़ी।
तो thank you sir, thank you so much, आपने हमें इंटरव्यू दिया है तो थैंक यू. तो हाँ, ये गाड़ी तो तुकाराम जी लेके बहुत ही सेटिस्फाइड है, तो आप भी इस गाड़ी को कंसिडर कर, कर सकते हैं, लेकिन पहले इस गाड़ी का टेस्ट राइड ले लीजिए, फिर डिसाइड कीजिए। किसी मेरी बात या फिर किसी और की बात सुन के नहीं जाइए, तो यही मेरा सजेशन है। तो हाँ, तो अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि दूसरे लोगों को भी हेल्प हो जाए जो कि ये गाड़ी खरीदना चाहते हैं। तो चलो, बाय बाय।